सर्वेभ्यो नमः। devvani sanskritam यूट्यूब चलदृश्यं प्रति भवतां भवतीनां च हार्दं स्वागतम्। मित्रों, अष्टाध्यायीभाष्य-प्रथमावृत्तिः चतुर्थः अध्यायः तृतीयः पादः कक्षा संख्या त्रिपंचाशत्तमी त्रेपनवीं कक्षा को आज पढ़ेंगे। चलिएगा, पुस्तक को ओपन कर लीजिएगा। गत कक्षा में मैंने आपको कुछ सूत्र पढ़ाए थे, यहाँ तक पढ़ा दिया था आपको, यहाँ तक तदस्य सोढम ये पढ़ लिया था, ठीक है। और अब एक नया शैक्षिक अर्थ आरंभ कर रहे हैं जो बहुत विशेष अर्थ है। इस अर्थ में बहुत होने वाले बहुत सारे शब्द प्रयोग में आते हैं। चलिएगा, तत्र भवः पदच्छेदः, तत्र अव्ययपदम, तो इसका अर्थ है लुप्त पंचम्यंत निर्देशः। भावः प्रथमा विभक्ति एक वचनांत, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या है, सप्तम्यर्थे प्रथमा मानेंगे, जो भव के अर्थ में ऐसा अर्थ प्रयोग होगा, सप्तम्यर्थे प्रथमा। अनुवृत्ति है शेषे तद्धिताः ज्ञा प्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है, ठीक है। अर्थः सप्तमी समर्थाद ज्ञा प्रातिपदिकात् भव इति तस्मिन्नर्थे यथाविहितं प्रत्ययो भवति। सरल है बिल्कुल। सप्तमी समर्थ कोई भी जीवंत आवंत अथवा प्रातिपदिक, इससे भव अर्थ, भव माने होने वाला, इस अर्थ में क्या है, यथाविहित, जिससे जो विहित प्रत्यय वो हो जाएगा। अर्थात इस सूत्र से तो अण प्रत्यय होता है, ये प्रागदिव्य तो अण, ये तो औत्सर्गिक। इसके अलावा और भी कुछ विशेष प्रत्यय कहे हैं, अश्वप्रत्यादिभ्यश्च आदि, और बाकी फिर आगे बताए जाएँगे।
तो क्या हुआ? तत्र भवा से अण प्रत्यय हो जाता है सामान्य रूप से, औत्सर्गिक। तो उदाहरण दिया, सृघ्ने भवा सौघ्न, सृघ्न में होने वाला, सिद्धि बिल्कुल वैसी है। सृघ्नात आगता सौघ्न, वैसे ही यहाँ पर सृघ्ने सप्तमी लिया है, अण प्रत्यय हो गया, वृद्धि आदि हो गई, स्थिति लोपादि हो गया। मथुरायाम भवः माथुरः, मथुरा में होने वाला कोई व्यक्ति या कोई पदार्थ, वस्तु आदि। राष्ट्रीय तो राष्ट्रीय भवः राष्ट्रीयः। शालायाम भवः शालीयः मालीयः। ये उदाहरण तो आपको स्मरण होगा कि सर्वप्रथम जो वृद्धिरादय सूत्र है उस पर ही पढ़े थे। तो सिद्धियों में कुछ भी नहीं है। यहाँ पर क्या है, ये तो हो गया राष्ट्रीय में यथाविध प्रत्यय बने राष्ट्रवार परात घ से घ हो गया है, राष्ट्रीय बन गया है। ऐसे शालायाम भवा, ये वृद्धाच्छा से छ प्रत्यंत है, वृद्ध संज्ञा का है शाला, तो इसलिए भव अर्थ में छ प्रत्यय हो गया। ऐसे ही माला से मालियम, यानी शाला में होने वाला कोई वस्तु अथवा माला में होने वाला मूंगा या मोती, तो ये है तत्र भवः, ये बहुत विशेष अर्थ है। अब यहाँ पर इससे आगे जो ये अण प्रत्यय कहा है अथवा जिस शब्द से शेष शेष के अधिकार में जिन शब्द से जो प्रत्यय कह दिया उनको छोड़ करके जो आगे इसी इसी के विशेष प्रत्यय कहे जा रहे हैं कि भव अर्थ में इनसे तो ये हो, दूसरे अर्थों में ये नहीं जाएंगे, ये वाले ये वाले दूसरे अर्थों में नहीं जाएंगे, शेष के अधिकार वाले दूसरे में चले जाएंगे, परंतु इसके अधिकार में जो चल रहे हैं इसी के अपवाद है बस केवल, ठीक है। तो अब कहते हैं यहाँ पर दिगादिभ्यो यत्, दिगादिभ्यः पंचमी व्यक्ति बहुवचनांतम, यत् प्रथमा व्यक्ति एकवचनांतम, समास दिग आदिर येषां ते दिगादयः तेभ्यः दिगादिभ्यः बहुव्रीहि। अनुवृत्ति है तत्र भवः शेषे तद्धिता ज्ञाप्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इनके अनुवृत्ति। अर्थः दिगादिभ्यः सप्तमी समर्थेभ्यः प्रातिपदिकेभ्यो यत् प्रत्ययो भवति भव इत्येतस्मिन् विषये। एक दिगादि गण है, तो दिगादि गण में पठित जो शब्द हैं वो सप्तमी समर्थों से उनसे क्या है, भव अर्थ में अण आदि प्रत्यय नहीं होता, क्या होता है, यत होता है। ये केवल भव अर्थ में ही करेगा और दूसरे अर्थों में नहीं करेगा, केवल भव अर्थ में यत कर देगा। तो दिशि भवम दिश्यम, दिशा में होने वाला कुछ, ऐसे वर्गे भवम वर्ग्यम, वर्ग में होने वाला वर्ग कहा जाता है। यत प्रत्यय हो गया, कुछ भी नहीं है, दिश दिश्यम वहां तो, और यहाँ ऐसे लोप हो जाएगा, वर्ग है इसलिए ये सप्तमी समर्थ जाएगा, वर्ग नहीं और यत।
चलिएगा, और भी शब्द हैं इसके अंदर पड़े हुए, उनसे भी हो जाएगा। शरीरावयवाच, शरीरावयवात् पंचमी व्यक्ति वचनांतम च अव्यपदम। समासः। शरीरस्य अवयवः शरीरावयवः, तस्मात् शरीरावयवात् षष्ठी तत्पुरुष। शरीर माने बॉडी, बॉडी का अवयव माने बॉडी के पार्ट, तो षष्ठी तत्पुरुष समास हो गए। अनुवृत्ति यत तत्र भवः शेषे तद्धिता ज्ञाप्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति। अर्थः सप्तमी समर्थात् शरीरस्यावयववाचिनः प्रातिपदिकात् भवार्थे यत् प्रत्ययो भवति। कहते हैं सप्तमी समर्थ और शरीर के अवयव को कहने वाला शब्द हो, जैसे हस्त, हाथ है, उंगली है, ये शरीर के अवयव हैं, तो उनसे क्या है भव अर्थ में क्या प्रत्यय होता है, यत प्रत्यय होता है। ठीक है, ये भी उसी का अपवाद है तत्र भवा का। कैसे उदाहरण, दंतेषु भवम दंत्यम, मैं दांतों में होने वाला कुछ भी रोग है या कुछ वर्ण है या दंत सकार बोलते हैं तो दंत्य, दांतों से, दांतों से बोला जाता है स स स स, तो दंत्यम, यहाँ पर भी ऐसा ही दंत और यत हो गया। ओष्ठ्यम, ओष्ठे भवम भवः ओष्ठ्यम, कर्णे भवः कर्णे भवम कर्ण्यम, कान में होने वाला कुछ रोग है या कान में होने वाला कुछ कुंडल आदि, आभूषण आदि, जैसे आभूषण के लिए आगे आएगा, तो यहाँ कान में होने वाला कोई भी कुछ भी है उसको कहने के लिए हो गया, तो यह प्रत्यय हो गया, तो ध्यान देंगे। तत्र भवा से यदि आपको प्रत्यय करना है तत्र भवा के अर्थ में, तो शरीर व शरीर के अवयवाची कोई शब्द है तो फिर इससे होगा। ठीक है, केवल शरीर के अवयववाची प्रातिपदिकों से होगा, कभी शरीर से नहीं होगा। आगे है हमारा सूत्र है धृति कुक्षि कलशि वस्यस्यर्हेर्ढै। धृति हे है पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम, ढाई प्रथमा व्यक्ति एकवचनांतम समासः। धृति इत्यत्र समाहारो द्वंद्व, समाहार द्वंद्व, इसका विग्रह यहाँ पर धृतिश्च कुक्षिश्च कलशिश्च वस्तिश्च अस्तिश्च अहिश्च। धृति कुक्षि कलश्य वस्त्यस्या ही, नपुंसकलिंग में आ जा, और पुल्लिंग में आ जा ही ही। और फिर तस्मात् धृत कुक्ष कलश वस्त्यस्त्य हे हे, तो ये समाहार द्वंद्व है, इसी के निपातन से इसको पुल्लिंग भी मानेंगे। अनुवृत्ति आ रही है इसमें तत्र भवः शेषे तद्धिता ज्ञाप्रातिपदिकात् प्रत्यय परश्चेन की अनुवृत्ति आ रही है, ठीक है। अर्थ धृति कुक्षी कलशी वस्ति अस्ति अहि इत्येतेभ्यः सप्तमी समर्थेभ्यः प्रातिपदिकेभ्यो भव इत्येतस्मिन् अर्थे ढञ् प्रत्यय भवति। तो इन शब्दों से क्या है, आ, भव अर्थ में ढञ् प्रत्यय होता है सप्तमी समर्थों से। तो दार्तेयम कौक्षेयम काले कालशेयम वास्तेयम आस्तेयम आहेयम, ठीक है। तो यहाँ पर धृति, धृति का अर्थ होता है पुराने समय में, प्राचीन काल में, अर्थात महर्षि पाणिनि और प्राचीन काल में क्या होता था, खेत आदि में पानी देते थे तो जो कुआँ खोदते थे, कुआँ, तो एक चमड़े की, एक चमड़े का बहुत बड़ा थैला सा होता है, उसको मसक बोलते हैं, मशक, मसक है? तो मशक को ही धृति कहा गया है, ठीक है। तो वो एक बहुत बड़ा चमड़े का थैला होता है, उसको कुएँ में ऐसे डालते थे और फिर वो पानी भर के लाता था, फिर बाहर आके उसको फैला देते थे, ऐसे चलता था। तो उसी मशक को धृति कहा है। तो धृति में होने वाला जो भी कुछ है, पानी आदि है, वो क्या कहलाएगा, दार्तेयम। सिद्धि में, सिद्धि में कुछ भी नहीं है, धृति है और आदि एच को वृद्धि हो जाएगी दार्ती, और ऐसे पीछे से एकार का लोप हो जाएगा, ढ, ढ है, ये ढई है तो ढई के ढ को ए हो जाएगा और स्वादित्पत्ति करके दार्ते। कौक्षेयम, तो कुक्षी, कुक्षी का अर्थ होता है म्यान, जिसमें तलवार या कटारी रखी जाती है वो म्यान। तो उस कुक्षी में मन रहने वाली तलवार या आ, कटारी को क्या कहेंगे, कौक्षेयम। और कालशेयम, ये कलशी या कलशी, कलशी घड़ा होता है, तो ये कलशी है तो कलश्याम भवः काल कालशेयम, वृद्धि हो रही है हर जगह। ऐसे वस्ती, वस्ती ये होता है नाभि से नीचे का, नाभि से नीचे का जो भाग होता है पेट पर, पेट के सामने नाभि से नीचे का, तो पेडू बोलते हैं, उसी को वस्ती बोलते हैं। तो वस्ती में होने वाला कोई रोग आदि है, पानी आदि है, तो वास्तेयम हो जाएगा वो। आस्तेयम, तो अस्थि, अस्थि का अर्थ होता है ये संसार या सत्ता, एग्जिस्टेंस, तो उस सत्ता में होने वाला कोई भी कुछ भी हो सकता है, तो वो आस्तेयम बन गया। आही अहि अहि का अर्थ होता है सर्प है, तो सर्प तो आ आहौ भवम भवम आहेयम, सर्प में होने वाला जहर आदि जो भी है तो वो आहेयम। प्रकार से सिद्धियों में कुछ विशेष नहीं है, अर्थ मैंने बता दिया आपको। ग्रीवाभ्योण च, ग्रीवाभ्यः पंचमी भक्ति बहुवचनांतम अण प्रथमा भक्ति एकवचनांतम च अव्यपदम। अनुवृत्ति ढाई तत्र भवाः शेषे तद्धिता ज्ञाप्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति है, ठीक है। अर्थ सप्तमी समर्थात ग्रीवा प्रातिपदिकात् भवार्थेण ढै प्रत्ययौ ढयौ प्रत्ययौ भवतः। सप्तमी समर्थ ग्रीवा प्रातिपदिक, ग्रीवा के क्या भव अर्थ में अण और ढई प्रत्यय होते हैं। ग्रीवा क्या है? शरीर का अवयव है, है शरीर का अवयव। तो शरीर का अवयव होने के कारण से उसमें शरीरावयवाच्य से यथ की प्राप्ति हो रही थी, तो उसको रोक दिया, तो यहाँ अण और ढाई कर दिया, तो ग्रीवासु भवम ग्रैवम, ये अण हो गया, और ग्रीवायाम वो ग्रीवासु भवम ग्रैवेयम, ग्रीवाओं में होने वाला, एक वचन भी कर सकते हैं, ग्रीवायाम भव भवम, ऐसा भी कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका ढई का और ये हो गया अण का, वृद्धि आदि सामान्य है। अच्छा, गुरुजी ने यहाँ लिखा हुआ है बहुवचन का, थोड़ा विशेष लिखा हुआ है। ग्रीवा शब्द धमनी का वाचक है, उनके बहु बहुत होने से सूत्र में बहुवचन निर्देश किया। यहाँ गुरु गुरुजी ने ये कहा है कि ग्रीवा शब्द यहाँ गर्दन का वाचक नहीं है, जो गर्दन में धमनियां हैं उनको कहने वाला है, इसलिए उनमें होने वाला जो रक्त आदि, ठीक है, तो इसलिए बहुवचन में प्रयोग है, ठीक है, ये बिल्कुल सही है। शरीरावयवाच्य से यथ प्राप्त था उसका यह अपवाद सूत्र है। गंभीरात न्ययः, गंभीरात पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम, न्ययः प्रथमा व्यक्ति एकवचनांतम। अनुवृत्ति तत्र भवः शेषे तद्धिताः ज्ञाप्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है, ठीक है। अर्थः सप्तमी समर्थात् गंभीर प्रातिपदिकात् न्ययः प्रत्ययो भवति भवार्थे। भवार्थ में सप्तमी समर्थ गंभीर जो प्रातिपदिक है उससे क्या हो जाता है, न्यय न्यय प्रत्यय होता है। तो उदाहरण गंभीरे भवम गांभीर्यम, तो गंभीर बोलते हैं शांत, एकदम शांत, माने शून्यता। समुद्र बोलते हैं, समुद्र बहुत गंभीर होता है, शांत रहता है, जब शांत रहता है, उछल पुछल मचती है तब नहीं, जब शांत होता है एकदम कुछ भी नहीं वहां पर सुनाई पड़ता हुआ, तो कहते हैं ये बहुत गंभीर है समुद्र, ठीक है। तो उस गंभीर में होने वाला कुछ भी ध्वनि आदि या कुछ भी जो चीजें हैं वो गांभीर्यम। चलिएगा, अव्ययी भावाच्च, अव्ययी भावात् पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम च अव्ययपदम। अनुवृत्ति ञयः तत्र भवः शेषे तद्धिता न्याप्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति है, ठीक है। अर्थः सप्तमी समर्थात् अव्ययी भाव संज्ञकात् प्रातिपदिकात् भवार्थे ञयः प्रत्ययो भवति। सप्तमी समर्थ अव्ययी भाव संज्ञक माने ऐसा प्रातिपदिक समस्त पद हो जिसकी अव्ययी अव्ययी भाव संज्ञा हो, ठीक है? तो उससे भव अर्थ में क्या हो जाता है, यह प्रत्यय होता है। तो जैसे परिमुखम भवम पारिमुख्यम, तो परिमुखम ये शब्द क्या है, अव्ययी भाव संज्ञक है। क्या है, अव्ययी भाव समास हुआ है, अव्ययी भाव समास हुआ है। तो ये वास्तव में आपको दिख रहा है परिमुखम, ये सप्तम्यंत है। आपको हमने जब अव्ययी भाव समास पढ़ाया था और फिर चौथे पाद में समा समास तो दूसरे प्रथम और दूसरे पाद में था, पर दूसरे अध्याय के चौथे पाद में क्या बताया था कि जो अव्ययी भाव समास होता है यदि वो ह्रस्वकारांत समस्त पद है तो उसका ऐसा ही रूप बनता है, परिभवम परिभवम वो परिमुखम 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 परिमुखम। परंतु वहां पर एक सूत्र भी बताया था मैंने, महर्षि पाणिनि ने बताया तृतीया सप्तम्योर बहुलम, तृतीया विभक्ति के रूपों में और सप्तमी विभक्ति के रूपों में बहुल करके होता है। तो यहाँ पर आप परिमुखम भी लिख सकते हैं, परिमुखे भी लिख सकते हैं। इसके सप्तमी में दो रूप बन जाते हैं, परिमुखम परिमुखे। तो यहाँ पर गुरुजी ने ये परिमुखम ले लिया है, ये सप्तमी अंत है, ध्यान देंगे, नहीं तो आप सोचिए प्रथमांत, प्रथमांत नहीं है, सप्तमी अंत है। सप्तमी अंत में ऐसा ही बनता है भाव का आकारांत का। तो परिमुखम भवम पारिमुख्यम, तो अव्ययीभाव समास है इसलिए। और ये तो पारिमुख्यम माने मुख के, मुख से विपरीत स्थान में, मुख से भिन्न स्थान में होने वाला, ऐसा अर्थ है, मुख से भिन्न स्थान में होने वाला।
ऐसे परिहनव्यम, तो परिहनु, हनु माने ये थोड़ी, तो थोड़ी से भिन्न स्थान में होने वाला कुछ क्या कहलाएगा? पारिहनव्यम। तो परिहनु है यहाँ पर, हनु है ऐसा, इसको और गुणा से गुण हो जाएगा, गुण हो जाए, वृद्धि हो जाएगी, और गुणा से गुण हो जाएगा। और वाम तो ये प्रत्यय, कई बार लगा चुके हैं, वाम तो प्रत्यय से क्या हो जाएगा? ओ को अवादेश हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा? पारिहनव्यम। ऐसे पार्योष्ठ्यम, तो ये परि ऐसा वो शब्द है, परियोष्ठ ऐसा शब्द है, परियोष्ठ। परियोष्ठम भवम माने ओठों से भिन्न स्थान में होने, ओठों से अलग स्थान में होने वाला। तो परियोष्ठ और फिर वृद्धि आदि ये होगा, वृद्धि हो जाएगी पार्योष्ठ, ऐसे जैसे आकार का लोप हो जाए पार्योष्ठम ये बनेगा। सिद्धियां कुछ विशेष नहीं, बस इतना ही देख लीजिए अव्ययी भाव समास। अब यहाँ पर आपको बता देते हैं थोड़ा आपकी जानकारी के लिए, थोड़ा सा इसमें हम आपको काशिका की विशेष बात बता देते हैं, नहीं तो आपको कहीं फिर लगाने लगेंगे और आप कहेंगे यहाँ तो लग ही नहीं रहा, गुरु जी ने क्या गलत पढ़ा दिया। यहाँ पर अव्ययी भाव, अव्ययी भाव समास के तो बहुत सारे शब्द होते हैं, तो यहाँ पर जो वार्तिककार हैं, वार्तिक अर्थात काश्यवृत्तिकार जो हैं, उन्होंने ऐसा कहा है कि भाई सभी अव्ययी भाव समास से महर्षि पाणिनि को इष्ट नहीं, कि जो भी ये सभी अव्ययी भाव समस्त पदों से भाव अर्थ में यहाँ प्रत्यय हो जाए, नहीं। कह रहे हैं यहाँ इनकी गणना कर लेनी चाहिए, कौन कौन से शब्द हमें अव्ययी भाव के लेने हैं, बाकी छोड़ देने हैं। तो मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। यहाँ लिखा है परिमुख, परिहनु, परियोष्ठ, ये तो तीनों आ गए। फिर है परियूलु, परियुलु, औपमूल, खल, परिसीर, अनुसीर, उपसीर, उपस्थल, उपकलाप, अनुपथ, अनु अनुखंग, अनुतिल, अनुशीत, अनुमाश, अनुयव, अनुयूप, अनुवंश। बस इतने ही अव्ययी भाव समास वाले शब्दों से प्रत्यय होगा और सभी से नहीं होगा। बाकी काशिका पढ़ेंगे तो अपने आप समझ में आ जाएगा। चलिएगा, ये सिद्धि आपको बता दी मैंने। अंतः पूर्व पदार्थं, अंतः पूर्वपदात् पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम ठई प्रथमा व्यक्ति एकवचनांतम। समासः अंतः पूर्वपदम यस्य तदन्तः पूर्वपदम तस्मात् तदंत पूर्वपदात् बहुव्रीहि। अंत शब्द है पूर्व पद में, पूर्व में जिसके, ऐसा क्या हो गया वो? अंतः पूर्वपदम तस्मात् अंतः पूर्वपद बहुव्रीहि समास हो गया। अनुवृत्ति इसमें आ रही है अव्ययी भावात् तत्र भवः शेषे तद्धिताः न्याप्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है। अर्थः सप्तमी समर्थात् अंतः पूर्वपदात् अव्ययी भाव संज्ञकात् प्रातिपदिकात् भवार्थे ठै प्रत्ययो भवति। ये भी क्या है? अव्ययी भाव का अपवाद है, ऊपर वाले सूत्र का ये अपवाद है। ये कहते हैं सप्तमी समर्थ और अंत शब्द पूर्व में हो, अंत शब्द पूर्व में हो और वो जो अंत पर बाद में एक शब्द दोनों का अव्ययीभाव समास होना चाहिए, ठीक है। तो क्या होता है, तो उसमें ऊपर वाले सूत्र से ञ ञ प्रत्यय प्राप्त था वो नहीं होगा, ठई होगा। तो जैसे उदाहरण दिया है आंतरवेश्मिकम आंतरगेहिकम, तो अंत अंतर्वेश्म शब्द है ये, अंतर्वेश्म। तो यहां पर इसको हम ऐसा करेंगे अंतर्वेश्म, अंतर्वेश्म, तो अंतर्वेश्मे या अंतर्वेश्मम भावम आंतर्वेशिकम, तो ये भी अब भी भाव समास है, ठीक। तो यहाँ पर अब घी लाएंगे, घी और ठई हो जाएगा, ये इत थे वृद्धि हो जाएगी आंत, और ये ठ को इक हो जाएगा, और ऐसे थी लोप होकर के आंतर्वेशिकम, आंतर्वेश्मिकम, ऐसे ही आंतर्गेहिकम ये हो जाएगा। तो अंतर अंतर्गेह शब्द है तो अंतर्गेहम भवम आंतर्गेहिकम। चलिए, तो अंत शब्द पूर्व में जरूर होना चाहिए। ग्रामात् पर्यनुपूर्वात्, ग्रामात् पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम, पर्यनुपूर्वात् पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम समासः। परिश्च अनुश्च पर्यनु पर्यनुपूर्वं यस्य स पर्यनुपूर्वः तस्मात् पर्यनुपूर्वात् द्वंद्व गर्भ बहुव्रीहि, ठीक है।
क्या है? परि और अनु, ये परि अनु हो गए, और ये हैं पूर्व में जिसके, वो परि अनु पूर्वात हो गए। अनुवृत्ति आ रही है इसमें, ये द्वंद्व गर्भ बहुव्रीहि समास हो गया, पहले द्वंद्व हो गया तो बहुव्रीहि। अब अव्ययी भावात तत्र भवा शेषे तद्धिता ज्ञा प्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, ठीक है। अर्थ परि अनुपूर्वात अव्ययी भाव संज्ञकात ग्राम शब्दांतात् प्रातिपदिकात् तत्र भवा इत्येतस्मिन् विषये ठञ् प्रत्ययो भवति। परि और अनु पूर्व में होना चाहिए, ग्राम शब्दांत में होना चाहिए। ऐसे सप्तमी समर्थ अव्यय भाव संज्ञक से क्या हो जाएगा जी? ठई प्रत्यय होगा। तो पारिग्रामिकः अनुग्रामिकः, तो परिग्राम शब्द है, अनुग्राम शब्द है, तो परिग्रामम भवम भवः पारिग्रामिकः और अनुग्रामम भवम भवः भवः आनुग्रामिकः, ठीक है। नहीं हो जाए, वृद्धि आदि हो जाएगी, एक एक हो जाएगा और कोई विशेष नहीं है। तो ये हो गया, ये सब उसी के आ, ये इसके अपवाद थे अव्ययी भावाच्य के, ठीक है। अब है जिह्वा मूलांगुलेश्छ, जिह्वा मूलांगुलेः पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम, छह प्रथमा व्यक्ति एकवचनांतम, समासः जिह्वा इत्यत्र समाहारो द्वंद्वः। तो जिह्वा मूलश्च अंगुलिश्च जिह्वा मूलांगुलिः और तस्मात् जिह्वा मूलांगुलेः, तो ये भी नप समाहार में नपुंसकलिंग होना चाहिए, तो पुल्लिंग कर दिया निपातन से। अनुवृत्ति आ रही है इसमें तत्र भवाः शेषे तद्धिता ज्ञाप्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इन पदों की अनुवृत्ति आ रही है। अर्थ सप्तमी समर्थाभ्याम जिह्वा मूल अंगुली इत्येताभ्याम प्रातिपदिकाभ्याम भवार्थे छह प्रत्ययो भवति। सप्तमी समर्थ जिह्वा मूल और अंगुली इन प्रातिपदिकों से छह प्रत्यय होता है। तो जिह्वा मूले भवम जिह्वा मूलीयम, अंगुल अंगुलौ अंगुलौ भवम अंगुलीयम, तो ये छह प्रत्यय हो गया। जिह्वा के मूल में होने वाला कोई वर्ण होता है उसको भी जिह्वा मूल्य बोलते हैं, इसी से बनता है। अंगुली में होने वाली जो अंगूठी आदि होती है उसको वो क्या बोलते हैं? अंगुलीयम। यही तो ये बन गया। अच्छा को ये हो जाएगा, बाकी इसमें कुछ वृद्धि आदि नहीं होगी। वर्गांताच्च, वर्गांतात् पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम च अव्यपदम। समास। वर्गो अन्ते यस्य स स वर्गान्तः तस्मात् बहु वर्गांतात् बहुव्रीहि। बहुव्रीहि समास हो गया, ठीक है। यानी वर्ग शब्द अंत में है जिसके वो वर्गांत हो गए। अनुवृत्ति। छः तत्र भवः शेषे तदिता ज्ञाप्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च। अर्थः सप्तमी समर्थात् वर्गांतात् प्रातिपदिकात् भवार्थे छः प्रत्ययो भवति। सप्तमी समर्थ वर्ग अंत वाला जो प्रातिपदिक है उससे भव अर्थ में क्या हो जाता है? छह प्रत्यय हो जाता है। ये तत्र भव का अपवाद है, ये भी और ऊपर वाला भी। उदाहरण दिया है कवर्गे भवम कवर्गीयम चवर्गे भवम चवर्गीयम। बोलते हैं कवर्गीय, कवर्गीय का अर्थ है कवर्ग में होने वाले अक्षर क ख ग घ ङ, चवर्ग में होने वाले च छ ज झ ञ, तो ये होता है वर्ग शब्द अंत में तो च कवर्गीयम चवर्गीयम, छ हो गया, ई आदेश हो गया। चलिएगा, शब्दे यत् खावन्यतरस्याम, अशब्दे सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम यत् खयाऊ प्रथमा व्यक्ति द्विवचनांत, अन्यतरस्याम सप्तमी व्यक्ति एकवचनांत समासः। अशब्दे इति नहीं तत्पुरुषः, तो नहीं तत्पुरुषः न शब्दः अशब्दः तस्मिन् अशब्दे, ठीक है। यत् खौ इत्यत्र इतरेत्र उदंदा यत् च खश्च यत् खौ, ठीक है, द्वंद्व समास हो गया। अनुवृत्ति आ रही वर्गांता तत्र भवा शेषे तद्यता ज्ञाप्रातिपदिकात् प्रत्यय परश्च, इनके अनुवृत्ति आ रही। अर्थ सप्तमी समर्थात् वर्गांतात् प्रातिपदिकात् अशब्दे प्रत्ययार्थे विधे भवार्थे विकल्पेन यत् खौ प्रत्ययो भवतः। कहते सप्तमी समर्थ वर्ग अंत वाले प्रातिपदिक से अशब्दे प्रत्ययार्थे, जो प्रत्यय आ रहा है उसका अर्थ शब्द नहीं होना चाहिए, ठीक है, शब्द अर्थ नहीं होना चाहिए, शब्द से भिन्न कुछ भी हो। तो कहते हैं भवार्थ में विकल्प से यत और खौ प्रत्यय हो जाते हैं। पूर्वेण छे प्राप्ते यत खौ विधीयते पक्षे सोपि भवति। क्या कह रहे हैं? पूर्व से छ की प्राप्ति थी तो यत और ख के विधान कर रहे हैं और विकल्प से कर रहे हैं इसलिए पक्ष में छ भी हो जाएगा, तो तीन प्रत्यय हो जाएंगे अशब्द अर्थ में। उदाहरण दिया है अक्रूर वर्गे भवः अक्रूर वर्ग्यः। तो अक्रूर वर्ग में होने वाला शब्द को नहीं कहेंगे, शब्द से भिन्न और किसी को कह सकते हैं, कोई व्यक्ति है कुछ भी। तो अक्रूर वर्ग्यः ये हो गया आपका यत, और अक्रूर वर्गीण ये ख हो गया, अण तो हो ही जाएगा जैसे, और ख को ईन होकर के अक्रूर वर्गीण, अक्रूर वर्गीय ये छ हो गया ऊपर वाले सूत्र से।
युधिष्ठिर वर्ग्य युधिष्ठिर के वर्ग में होने वाला युधिष्ठिर की सेना में, युधिष्ठिर के पक्ष में होने वाला व्यक्ति, युधिष्ठिर वर्गीण, युधिष्ठिर वर्गीय। तो इसके तीन रूप बन जाते हैं। और यदि शब्द अभिधेय होगा, वर्णों को कहा जाना है तो तो फिर ऊपर वाले सूत्र से छह ही होगा। ठीक है, चलिए। कर्ण ललाटात कनलंकारे। कर्ण ललाटात पंचमी व्यक्ति वचनांतम कन प्रथमा व्यक्ति वचनांतम अलंकारे सप्तमी व्यक्ति एक वचनांत। समासः कर्णलंका कर्ण ललाटात इत्यत्र समाहारो द्वंद्वः। ठीक है तो समाहार द्वंद्व है। तो शब्द है कर्णश्च ललाटश्च कर्ण ललाटम तस्मात् कर्ण ललाटात। अनुवृत्ति इसमें आ रही है, तत्र भवा शेषे तदिता ज्ञाप्रातिपदिकात् प्रत्यय परश्चन की अनुवृत्ति है। अर्थ, सप्तमी समर्थाभ्याम कर्ण ललाट शब्दाभ्याम भवार्थे अलंकारे विधेये कन प्रत्ययो भवति। कह रहे हैं कि सप्तमी समर्थ कर्ण अथवा ललाट शब्द से भव अर्थ में अलंकार को कहना हो, आभूषण को कहना हो तो क्या है, कन प्रत्यय होगा। ऊपर वाले सूत्र से जो प्राप्त है वो, क्योंकि कर्ण क्या है, इस शरीर का अवयव है, तो शरीर अवयवाच्य से यत की प्राप्ति थी तो निषेध कर दिया। तो कर्णे भवा कर्णिका ललाटिका, ललाटे भवा ललाटिका, माने कान में होने वाला कुछ आ, दिया है यहाँ पर, आ, कान में होने वाला कोई आभूषण है, ठीक है। और ललाटिका, ललाटिका बोले कि जो एक बिंदी जैसी होती है, इसको गुरु जी कह रहे हैं टीका। टीका होता है तो सोने का ही होता है, तो वहाँ यहाँ लेडीज लगाती हैं जब विवाह आदि होता है, अथवा कभी बाद में भी जब तैयार होती हैं, कभी कहीं फंक्शन आदि में जाने के लिए, तो शोभा अपने आप को अलंकार अलंकृत करने के लिए लगाती हैं, तो वो है। तो इसमें क्या है, कर्ण और ये क्या प्रत्यय हो गया आपका, कर्ण प्रत्यय हो गया। इसमें ऐसे बना लीजिए, कर्ण, ये कर्ण और गी और भवार्थ में क्या प्रत्यय होगा आपका, कर्ण, कर्ण का न की संज्ञा हो गई, का का ही रहेगा, इसका लुक हो गया। और अब ये बन जाएगा कर्णिक, क्या बन जाएगा? कर्णक, कर्णक बनेगा, कर्ण और क। अब ये क्या है, जो कान में लटकने वाला कुछ है वो स्त्रीलिंग वाच्य, स्त्रीलिंग है, अब शब्द है उसके लिए, तो उसके लिए अब स्त्रीलिंग में क्या आएगा, तो टाप आ जाएगा, टाप आ गया, टाप का आ बचेगा तो इसमें मिलकर के का सवर्ण का हो गया। अब यहाँ पर ये सूत्र लग जाएगा प्रत्ययस्थात कात पूर्वस्यात इदाप्य सुपः, ठीक है। प्रत्यय में स्थित जो ये क है, इस क से पूर्व में जो आ, उस आ को ई हो जाएगा, बाद में यदि टाप परे हो तो सारा कुछ है। तो क्या मैं कर्ण का और स्वादि उत्पत्ति करके सु का हल्का लोप तो कर्णिका बनेगा। ऐसे ललाटिका बनेगा, उसमें भी ये लगेगा। ललाटिका, ललाट के आभूषण जिसे टीका कहते हैं, गुरु ने बता दिया। चलिए ये हो गया आपका तत्र भवः अर्थ, ये आपका समाप्त हो गया। यहाँ पर आपको फिर बता देते क्योंकि विशेष विशेष प्रकरण है, इनको आपको हमेशा ध्यान रखना है। अब ध्यान नहीं रखेंगे तो काफ़ी परेशानी आ जाती है फिर। चलिए इसको कोई बात नहीं। तो तत्र भव से लेकर के यहाँ तक ये सारे सूत्र क्या है, तत्र भवः के तत्र भव सामान्य रूप से औत्सर्गिकरण कर देता, फिर उसके अपवाद हैं ये। ये केवल तत्र भवा में ही होंगे ये प्रत्यय, ये वाले दूसरे अर्थों में, शैक्षिक अर्थों में नहीं जाएंगे। ये मैं कल भी बताया था, आज भी बता रहा हूँ, फिर बताता रहूंगा, कंफ्यूज नहीं होना आपको। ये शैक्षिक प्रत्यय वास्तव में नहीं है, ये तो शैक्षिक अर्थ में जो औत्सर्गिक प्रत्यय हैं उनके अपवाद हैं अपने अपने विषय के। चलिएगा, तो ये हो गया आपका। चलिए एक सूत्र और पढ़ लेते हैं, फिर इसकी अनुवृत्ति काफी लंबी जाएगी, कोई बात नहीं, पढ़ेंगे आज। तस्य व्याख्यान इति च व्याख्यातव्य नाम्नः। तस्य षष्ठी व्यक्ति एकवचनांतम, व्याख्याने सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम इति अव्यपदम च अव्यपदम, व्याख्यातव्य नाम्नः पंचमी व्यक्ति एकवचनांतम। तो यहाँ पर भी ये तस्य क्या है, लुप्त पंचम्यंत निर्देश है। चलिएगा, अब इसमें है समास है। समास है व्याख्यातव्यस्य नाम व्याख्यातव्य नामना नाम, तस्मात् व्याख्यातव्य नामनः षष्ठी तत्पुरुष। व्याख्यातव्य व्याख्यातव्य का अर्थ हो गया व्याख्या करने योग्य। व्याख्या करने योग्य और उसका जो नाम, उसको कहने वाला जो शब्द है वो नाम तो व्याख्यातव्य नाम और व्याख्यातव्य नामना षष्ठी तत्पुरुष समास हो। व्याख्यायते अनेन इति व्याख्या, तस्मिन् व्याख्यान। ये जो व्याख्यान दिखाया है व्याख्यान में तो इसका अर्थ बता रहे हैं, ये क्या है इसमें? कर्ण में लुट है, कर्ण में लुट है। व्याख्यायते अनेन, माने इसके द्वारा व्याख्या नहीं, व्याख्यायते अनेन इति व्याख्या, माने इस, इससे जिससे व्याख्यान किया जाता है, इसके द्वारा जिसके जिससे किसी चीज़ का व्याख्यान किया जाता है वो क्या होता है? व्याख्यानम, तस्मिन् व्याख्यान। अनुवृत्ति आ रही है इसमें शेषे तद्धिता ज्ञाप प्रातिपदिकात् प्रत्यय परश्च, इन शब्दों की अनुवृत्ति। अर्थ। तस्येति षष्ठी समर्थात् व्याख्यातव्य नाम वाचिनः प्रातिपदिकात् व्याख्याने विधेये यथाविहितं प्रत्ययो भवति सप्तमी समर्थात् भवार्थे च। इसमें दो अर्थ आते हैं, ठीक है। कहते हैं तस्, तस्य इति षष्ठी समर्थ, षष्ठी समर्थ प्रातिपदिक, और वो कैसा होना चाहिए? व्याख्यातव्य नाम वाचिनः, माने व्याख्या करने के योग्य किसी आ, कोई प्रकरण, कोई शब्द होना चाहिए इसकी व्याख्या की क्या की जानी चाहिए। तो ऐसे प्रातिपदिकात प्रातिपदिक से व्याख्याने या विधेय, व्याख्यान को कहने के लिए या व्याख्यान को कहने के लिए यथाविहितम प्रत्यय होती, यथाविहित प्रत्यय होता है जो भी विहित है, तो औत्सर्ग का अण है, और सप्तमी समर्था भवार्थ और इसी व्याख्यातव्य नामवाची प्रातिपदिक से भव अर्थ में, एक तो व्याख्यान अर्थ हो गया, भव अर्थ में भी यथाविहित प्रत्यय हो जाता है, वो सप्तमी समर्थ। जैसे उदाहरण दिया है यहाँ पर सुपाम व्याख्यानो ग्रंथ सऊपः। सुप, सुप क्या है?
सुप बोलते हैं सु औ जस अम औ शश ताभ्याम भिस ङेभ्याम भ्यस गसीभ्याम भ्यस गस ओस आम गी ओ सुप, एक ही सुप है। तो सुपों का व्याख्या, सुप सुप की व्याख्या करने योग्य, सुप की व्याख्या करनी पड़ती है। उसकी व्याख्या नहीं करेंगे तो कैसे समझ में आएगा सुप? सुप क्या है? तो सुपाम व्याख्यानो ग्रंथ, सुपों की व्याख्या करने वाला जो ग्रंथ, इस ग्रंथ में, जिस ग्रंथ के द्वारा सुप के विषय में विस्तार से बताया है, व्याख्या, व्याख्यान किया गया है तो वो ग्रंथ क्या हो जाएगा? साउपाहा। क्या? साउपाहा। तो अण प्रत्यय हुआ इसमें कुछ नहीं है, सुप है ये आपका, और ये, ये आपका है षष्ठी आम, और ये अण हो जाएगा इसी सूत्र से। ये इत संज्ञा लुक हो गया और वृद्धि हो गई यहाँ पर साउ, ठीक है, और इसमें मिल गया साउपा बन गया। साउपा ये किसको कह रहा है? सुपों का व्याख्यान है जिस ग्रंथ में, उसको कह रहा है। ऐसे कृताम व्याख्यानो ग्रंथ कार्तः, कृत प्रत्यय है, हमने पढ़ लिए तीसरे अध्याय में, कृत से लेकर के जो प्रत्यय, तो कृत प्रत्ययों का व्याख्यान है जिस ग्रंथ में, वह ग्रंथ क्या कहलाएगा? कार्तः। तो इसमें भी के, कृत कृत शब्द है ऐसा, ये कृत और अण आ जाएगा, वृद्धि हो जाएगी, कार्त कार्त और फिर कार्ता बन जाएगा। ऐसे तैंगः तिङाम व्याख्यानो ग्रंथ तैंगः, तिंगों की व्याख्या करने वाला जो ग्रंथ है उसको तैंगः बोलेंगे। तो यहाँ पर भी तिंग आम और अण प्रत्यय हो गया, वृद्धि हो गई और जुड़ गया, तो तैंगः बन गया। और सुप इसी प्रकार से अब भव अर्थ में क्या है? भव अर्थ में, तो भव अर्थ में भी क्या हो जाएगा? सुपसु भवम सौपम। सुपों के अंदर होने वाले जो जो अक्षर जिनकी संज्ञा आदि होती है वो सौपह कहलाएंगे। ऐसे ही कार्तम कीर्ति भवम कार्तम, कृत प्रत्ययों में होने वाले जो आपके आ, इत संज्ञक आदि वर्ण हैं वो तैंगम तिंग तिंगशु तिंगशु भवम तैंगम, तिंगों के अंदर जो अक्ष हैं या जो भी संज्ञक हैं उनका, उनको बोलेंगे तैंगम। अभी प्रकरण के अनुसार देखना पड़ेगा कहाँ पर।
भवार्थ आ रहा है, कहाँ पर आ रहा है? व्याख्यान। अब सरल है, कोई परेशानी हो, पूरा पढ़ ले, समझ में आ जाता है। अब यहाँ पर गुरुजी ने जो लिखा है वो मैंने आपको समझा दिया है, फिर भी पढ़ के बता देता हूँ। षष्ठी समर्थ व्याख्यान किए जाने योग्य जो प्रातिपदिक हैं उनसे व्याख्यान अविधेय होने पर यथाविहित प्रत्यय होता है तथा सप्तमी समर्थ व्याख्यातव्य नामवाची शब्दों से भावार्थ में भी यथाविहित प्रत्यय होता है। सुपकृत तिंग व्याख्यान किए जाने योग्य प्रातिपदिक है तो इनसे व्याख्यान अभिधेय होने पर यथाविहित औत्सर्गिक अण प्रत्यय होगा इसी सूत्र। तो वी आ पूर्वख्या धातु से तब्य प्रत्यय है तो होकर के व्याख्यातव्य बनता है। व्याख्यातव्य का अर्थ होता है व्याख्या किया जाने योग्य कर्म में है। व्याख्यातव्य का जो नाम, नाम जो व्याख्यातव्य जिसका व्याख्या की जा रही है उसको कहने वाला जो शब्द, तो वो प्रातिपदिक, वह व्याख्यातव्य नाम हुआ। व्याख्यान करने के योग्य जो है उसका, उसको कहने वाला जो शब्द है उसको वो व्याख्यातव्य नाम हो गया। नाम माने प्रातिपदिक। ठीक है, चलिएगा तो आज की कक्षा में हम यहीं पर विराम देते हैं। बिल्कुल सही एक्यूरेट टाइम हो गया है कक्षा समाप्ति का। अब अगली कक्षा में पढ़ेंगे बह्वचो अंतोदात्ता ठई। चलिएगा, सर्वेभ्यो नमः।